नमस्कार सर।
नमस्कार सर।
सर क्या नाम है आपका?
Kaushal Kumar sir.
Kaushal ji, आप कहाँ से हैं?
Sir Badaun UP.
Kaushal ji, Sant Rampal ji Maharaj से नाम दीक्षा आपने कब ली?
सात अगस्त दो हज़ार चौदह को।
Kaushal जी, क्या काम करते हैं आप?
सर मेरा इसमें मेडिकल है और मैं सेल्फ प्रैक्टिस करता हूँ।
सर, Sant Rampal ji Maharaj से नाम दीक्षा लेने से पहले क्या आप कोई भक्ति साधना भी करते थे?
हाँ सर, हम यही देवी देवताओं ब्रह्मा विष्णु महेश की भक्ति करते थे, जो हमारे खानदान में चली आ रही थी वही कर रहे थे। तो उसके अलावा भी कभी साकार भी शरीर में सत्संग में अटेंड हमने कई बार किया और निरंकारी पंथ भी गए थे। उसके बाद मतलब भक्ति करते गए, लेकिन वो जो पारंपरिक भक्ति थी वो हम करते थे आराम से, लेकिन हमें मन में शांति नहीं मिलती थी। हमें सोचता कि परमात्मा कोई और है, क्या है, कोई समस्या आती थी कहते थे कि हे मालिक दया करियो। तो जो जिन देवताओं को हम पूज रहे हैं उनसे हट के हमारा मन जाता था कि मालिक हमें दया करियो, लेकिन समझ नहीं पाते थे कि परमात्मा कौन है, कहाँ है, कैसे मिलेगा। फिर एक बार जो घर गए कुछ तक मिली तो परमात्मा ने फिर हमें हमें शरण में लिया हमारे लिए।
सर, क्या कारण बना कि आप Sant Rampal ji Maharaj की शरण में आए?
सर इसकी बहुत एक लंबी कहानी है। सर जब मैं झांसी में एम फार्मा कर रहा था तो मैं नीचे रह, वाले पोर्शन में रहता था। मुझे एक पुस्तक मिली थी ज्ञान गंगा। ऊपर गया था, अपने जूनियर के कमरे में गया था मैं एक बार, तो वहाँ मुझे पुस्तक ही मिली ज्ञान गंगा। और मेरी सर शुरू से ही आदत थी कि कोई धार्मिक पुस्तक पढ़ने की मेरी आदत थी कि देखो इसमें क्या क्या ज्ञान है क्या नहीं है। तो मैंने किताब पलट के देखी तो उसमें एक पेड़ नज़र आया उल्टा लटका हुआ। तो उसमें मैंने देखा ऊपर जड़ पे कबीर साहब को दिखाया गया था और ये कहा गया था कि ये तो पूर्ण परमात्मा बताया गया था। तो मैंने, मेरा दिमाग हिल गया, मैंने कि ये क्या है, नई चीज़ है। तो मैं उस समय ध्यान नहीं दिया, बुक ले आया मैं और बुक ले जाके मैंने हमारे पिताजी को दे दी। तो उसके बाद दो महीने बाद में जब मैं घर पे आया तो पापा ने कहा मेरे कि बेटा परमात्मा कबीर है। नहीं, परमात्मा कबीर है कि इसमें सब प्रमाण दे रखे हुए हैं किताब में। तो मैंने किताब देखी ज्ञान गंगा। तो भाई हमने कही भाई चलो अब नामदान लेंगे। तो दो हज़ार चौदह में जाके हमारे पिताजी हम तो उन्होंने नाम दीक्षा ली संत रामपाल जी महाराज से।
Kaushal जी, Sant Rampal ji Maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद क्या आपको कुछ लाभ भी प्राप्त हुए?
बहुत से लाभ हुए। एक मेन लाभ ये हुआ, उसी महीने की बात है जिस महीने हम नामदान लेके आए थे, उस समय मेरी स्टूडेंट life थी, मैं झांसी पढ़ता था। तो दो बजे से लेके तीन बजे तक के बीच में लंच होता था एक घंटे का। तो हम डिपार्टमेंट से अपने रूम पे हॉस्टल में आए थे, बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी झांसी से एम फार्मा किया था सर मैंने। तो वहीं पर मैं आकर लेट गया था। अब परमात्मा ने कहा कि बेटा इस जो नाम हमें संत रामपाल जी महाराज ने दिया था प्रथम मंत्र, तो हम उसका जाप करते थे, प्रथम मंत्र हमें मिला हुआ था। तो हमारी ये हमने ऐसी ऐसी हैबिट बना ली थी कि हमेशा चौबीस घंटे हम उसी का सिमरन करते रहते थे। तो हमारे सिमरन करते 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 हमारी आँख बंद हो गई। तो हमारा एक क्या हुआ कि हमें ऐसा लगा कि मेरी आत्मा निकल के बगल वाले कमरे में चली गई हो। और बगल वाले कमरे में दो तीन बच्चे थे हमारे जूनियर, वो ताश खेल रहे थे। मैं देख लिया कि वो ताश खेल रहे हैं और जैसे ही सही से बाहर निकला वैसे ही यम के दूत आ गए कि ये कौन निकला, पकड़ो पकड़ो से पकड़ो। तो डर के मारे हमें ज्ञान तो था नहीं, अब मैं सही में कैसे घुसूँ, इसकी बुद्धि मुझे मालूम नहीं थी। फिर संत रामपाल जी महाराज का मैंने ध्यान दिया तो परमात्मा की दया से उन्होंने अपने आप प्रकट होकर मेरे शरीर को अपने शरीर में डाल दी, मेरी आत्मा को। तो तब गुरु जी ने मना भी किया था कि बेटा आंखें बंद करके समाधि मत लगाना, वरना काल का दाव लग जाएगा। ऐसी दो बार घटना हुई थी मेरे साथ, दो बार मैं सही से बाहर निकल चाहूँ सर। इसके अलावा परमात्मा ने एक बहुत बड़ा लाभ दिया, मेरे पिताजी की उम्र बढ़ाई परमात्मा ने। जब मैं झांसी पढ़ता था उस समय तक हमें और हमारे पिताजी को दूसरा मंत्र मिल चुका था सतनाम। क्या हुआ, एक बार मैं झांसी था तो रात की बात है, मेरे नाना मुझसे बहुत प्यार करते थे। तो काल ये हमारे नाना के रूम में हमारे घर पे आया और बरामदे में आके स्टूल पड़ा था, उस पर बैठ गया आकर के। रात में ग्यारह बारह बजे के आसपास पापा उठे थे तो पेशाब के लिए, तो उन्होंने देखा कि पिताजी बैठे हुए हैं। पिताजी देखे तो उन्होंने मुड़ के देखा, लेकिन बरामदे में कुछ फ़ोटो लगे थे परमा संत रामपाल जी महाराज के और कबीर साहब के, तो वो आगे नहीं बढ़ पा रहा था। उस, कुछ परमात्मा की शक्ति है, वो आगे नहीं बढ़ पाया काल। तो उसने देखा कि पापा ने कहा भाई पिताजी आप कैसे आए? तो उसने भयंकर विराट रूप अपना दिखाया, एक हज़ार भुजा वाला, जो अर्जुन को दिखाया था काल भगवान ने कुरुक्षेत्र में। तो परमात्मा ने कह रखा था बेटा कोई समस्या आए या कोई काल का अटैक हो, सीधे सतनाम का स्मरण कर लेना। तो वहाँ पिताजी ने सतनाम स्मरण किया और वहाँ से वो काल चला गया। वो उस दिन मतलब वो पापा को लेने ही आया था कि हम उ-, उससे पहले एक महीने पहले से कई बहुत तबीयत ख़राब रह, रही थी हमारे पिताजी की। वो मतलब लोग ये कहते थे कि पता मुश्किल से बचेंगे, बचेंगे नहीं, पता नहीं क्या रोग लग गया, हम बीपी डाउन, एकदम कमजोरी, उठ नहीं पाते थे, बहुत डाउन हो शरीर, एक महीने से बिल्कुल डाउन हो गया था उनका। लेकिन परमात्मा ने उनकी, जब परमात्मा ने उनका रक्षा की, उसके बाद परमात्मा की दया से, संत रामपाल जी महाराज की दया से आज बिल्कुल स्वस्थ हैं, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं आराम से। इसके अलावा मैं संत रामपाल जी महाराज से जुड़ने से पहले की बात है कि कई बार कई साल से मेरे महे मतलब पथरी एक आठ एम एम की, छः एम एम की बहुत बनती थी मेरे। जब भी शायद नपा जाता कि चार एम एम की, छः एम एम की, दोनों किडनी में मेरे पथरी पथरी बनती थी मेरे। दवा बदायूँ के डॉक्टर हैं, उनसे दवा लेते थे, लेकिन दवा खाते थे, हम महीने भर में तो पथरी निकल जाती थी, लेकिन हर बार बन जाती थी, बड़ा परेशान रहता था मैं। तो संत रामपाल जी महाराज से अरदास लगाई कि हम मालिक, ये समस्या बड़ी गंभीर है मेरी कि हर साल दो तीन बार पथरी मेरी बन जाती है और दर्द इतना होता है कि किसी ने गोली मार दी हो पेट में। तो परमात्मा ने ये कहा कि बेटा कोई दिक्कत तो स्मरण करना नाम का, मर्यादा में रह के, और अमृत जल ले लिया कर। तो जब अब भगत जी ऐसा है कि जब अब तो कई साल से पथरी बनी नहीं, और हल्की फुल्की देर जब बन जाता है तो अमृत जल ले लेता हूँ, दर्द बिल्कुल ख़त्म, और अगले दिन वो बाहर निकल जाती है। एट बिना बिना ट्रीटमेंट, बिना दवाई के कोई पथरी अब पेट में नहीं रहती मेरी, वो सही सही स्वस्थ रहता हूँ भगत जी मैं। और मेरी कुछ आर्थिक स्थिति गड़बड़ थी, अब मैंने एक छोटा अपना मेडिकल खोल लिया है, उसमें खूब बरकत है, कोई दिक्कत नहीं, आराम से अच्छा काम चल रहा है, कोई टेंशन नहीं, और घर में भी कोई दिक्कत नहीं होती हमारे यहाँ। संत रामपाल जी महाराज की दया से आज मेरी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी है। एक बार मैं अपनी पत्नी के साथ जा रहा था तो दो घटनाएं घटी थी, दो दिन अलग अलग। एक बार मेरे बाइक के आगे एकदम अचानक गाय आ गई, तो गाय को वहीं रोक के परमात्मा सीधे संत रामपाल दया से मेरी गाड़ी एकदम आगे निकल गई, वरना अगर टक्कर होती तो शायद होता हम लोग नहीं बचते। बहुत विकट एक्सीडेंट होने को था। और सब लोग ये भी कहने लगे अगल बार कि ये कैसे हो गया, जबकि मेरी पत्नी जुड़ी हुई नहीं है गुरु जी से, फिर भी वो ये कहने लगी कि, कि आपकी गाड़ी एकदम आगे कैसे हो गई। मैंने कहा सब मालिक की दया है। मैं समझ गया कि संत रामपाल जी महाराज की दया से ये मुझे लाभ मिला। एक बार पीछे बस लेके आया तो मोड़ था ऐसे और मेरे बाइक सीधे जा रही थी, तो बिल्कुल बाइक टक्कर होने वाली थी, एकदम अचानक मेरे परमात्मा ने बाइक मेरी आगे बढ़ा दी, वरना अगर थोड़ा सा एक सेकंड भी हो जाता तो मैं ख़त्म हो जाता भगत जी। और साथ में मेरे बच्चे भी थे, सब लोग थे। ये दो बार परमात्मा ने बचाया मेरे लिए, संत रामपाल जी महाराज से बचा हूँ मैं। और सर जी इसके अलावा मेरे मम्मी को हार्ट की प्रॉब्लम है, उनकी राममूर्ति बरेली में दिखवाया, एंजियोग्राफी कराई थी उनकी, तो उन्होंने डॉक्टर ने बताया कि दो आर्टरी ब्लॉक हो चुकी हैं आपकी। तो उन्होंने डराया, कोई धमकाया कि डॉक्टरों को है ही यही कि आप एंजियोग्राफी है कराइए और बाईपास सर्जरी कराइए, आप ढाई तीन लाख रुपये खर्चा आएगा आपका, ये है वो है। तो हम भी घबरा गए, हम पे पैसा भी नहीं इतना। मैंने कहा कि ऐसा करो, अरदास लगाओ संत रामपाल जी महाराज से, कुछ दया करेंगे। तो ये तो बड़े बड़े कैंसर सही कर दिए परमात्मा ने, कैंसर के बाप सही कर दिया, तो ये तो हल्की सी बीमारी है। तो हमारी माता के लिए भी इतना मिल चुका है, भक्ति करती हैं आराम से, और वो दवा भी जो खा रही हैं अब वही दवा काम करने लगी हैं। अब आराम से, जैसे वो एक किलोमीटर क्या आधे किलोमीटर ही पैदल नहीं चल पाती थी, अब वो फील्ड में तीन तीन चार चार किलोमीटर पैदल पैदल चलती हैं वो, क्योंकि फील्ड का वर्क है, वो एच भी हैं तो फील्ड का वर्क है उनका, तो चलना पड़ता है। तो संत रामपाल जी महाराज कृपा से मतलब उन पर वही दवा फिर से काम करने लगी आराम से, और हमने आज तक ऑपरेशन नहीं कराया है।
सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको बहुत सारे लाभ प्राप्त हुए, लेकिन सर कहा जाता है कि संत रामपाल जी महाराज से उनके अनुयायी अंधश्रद्धा के तहत जुड़ते हैं। सर आप एक डॉक्टर हैं, पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, क्या ये बातें सही हैं?
नहीं, जो लोग कहते हैं अंधश्रद्धा है, ऐसी कोई बात नहीं है। जो हम पढ़े लिखे समाज से हैं, बचपन से ही मेरा भक्ति में रुझान था। जब मैं अन्य देवी देवताओं की पूजा करता था तो मुझे वहाँ पर कुछ ना कुछ चमत्कार देखने को मिलते थे। अब वो बहुत पहले की बात थी, वो काल की भक्ति थी। क्योंकि एक बार मैं आपको बताऊं कि एक बार मैं गायत्री देवी का कोई फ़ोटो लगा के ना, क्योंकि स्टूडेंट थे और स्टूडेंट गायत्री की पूजा बहुत करता था। जैसे हमें पूर्ण परमात्मा की तलाश थी, हमें अब तक यही नहीं पता था कि पूर्ण परमात्मा कौन है, कि ब्रह्मा जी हैं, कि विष्णु हैं, कि शिव हैं, कि पार्वती हैं, कि शंकर जी हैं, कि हनुमान जी हैं, कि राम हैं, कृष्ण हैं। मतलब हमें मतलब हमारे जो धर्म गुरु थे हिंदुओं धर्म के, उन्होंने हमें ऐसा भटका रखा था कि पता नहीं हम जो क्या करें क्या ना करें, लेकिन परमात्मा आत्मा का साथी है। उन्होंने बताया, उन्होंने मार्ग दिखाया, वो पुस्तक दिलाई परमात्मा ज्ञान गंगा, वो पढ़ी हमने, उसमें सब देखा हमने, डिटेल दे, देखी कि ब्रह्मा विष्णु महेश अजामर अमर नहीं है, इनकी मृत्यु होती है, इनके माता पिता भी हैं, इनका पूरी फैमिली, वो देखा परिचय, तो पता लगा कि परमात्मा एक है। उससे पहले हम नाटक पिक्चरों में देखते थे कि सबका मालिक एक है, साईं बाबा बोलते थे नाटकों में ऐसे भी कि सबका मालिक है, वो एक कौन है आखिर, कोई बता ही नहीं पाया कोई आज तक। तो फिर हमें वो बुक मिली परमात्मा की दया से, तो वो हमें फिर पता लगा, फिर सच्चाई हमने खुद जानी, खुद पढ़े लिखे, खुद गीता वेद पुराण खुद देखे, संत रामपाल जी महाराज ने जो खुद दिखाए कि बेटा देख इसमें ये लिखा है, इसमें ये लिखा है, जो खुद पढ़ा देखा तो लोगों को यकीन हो गया कि हाँ कबीर इज़ कंप्लीट god, पूरा परमात्मा कबीर है और कुछ नहीं।
सर, जो दर्शक आज आपको टीवी पर देख रहे हैं, आप उनके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
संदेश क्या सर, मैं प्रार्थना ही कर सकता हूँ कि ये संदेश देने वाला परमात्मा है। दास थोड़ा ये कहना चाहेगा कि भाई पढ़े लिखा समाज है, ठीक है, मानव जन्म दुर्लभ है, मिले न बारम्बार, और तरवत से पत्ता टूट पड़े भवन जुड़ेदार। इसलिए परमात्मा ने कहा है कि बेटा मनुष्य जन्म मिला है, परमात्मा पाने के लिए मिला है, और एक बार अगर ये शरीर छूट गया तो पता नहीं क्या होगा। इसलिए अपने मनुष्य जन्म को सफल बनाने के लिए ज्ञान गंगा पुस्तक मंगाएं, पढ़ें और परमात्मा के ज्ञान को समझें और सतभक्ति ग्रहण करें और अपना पूर्ण मोक्ष करवाएं।
सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा कैसे प्राप्त की जा सकती है?
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के लिए शाम साढ़े सात बजे साधना टीवी पे सत्संग आता है संत रामपाल जी महाराज का। उस पर आप नीचे एक लाइन चलती है, उसमें नंबर दिए हुए हैं, उस नंबर पे आप जब कांटेक्ट करोगे तो आपको आपके ज़िले में जहां नामदान केंद्र खुला हुआ है वहां की जानकारी मिल जाएगी। वहां नामदान केंद्र पर जाके जो जिला कोऑर्डिनेटर है उससे बात कर करके आप संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा ग्रहण कर सकते हो।
धन्यवाद सर।
धन्यवाद।